हम कासगंज का रुख करेंगे। शक्ति वहां से लगातार सुबह से एक एक तस्वीर हम तक पहुंचा रहे हैं। शक्ति, अभी फिलहाल क्या अपडेट्स है आपके पास? कासगंज में कितना प्रतिशत हो गया मतदान और क्या तस्वीरें हैं मतदान केंद्रों की?
देखिए, अगर बात की जाए कासगंज की तो कासगंज में नहीं, अब इस समय हम Etah में हैं। हम कासगंज के बाद Etah में आ गए हैं और Etah में लगातार जो अधिकारी हैं वो इस समय भ्रमणशील हैं और हमारे साथ बात करने के लिए रेंज के डी आई जी हैं दीपक कुमार। हम उनसे बात करते हैं और उन्हीं से ही जानते हैं कि यहाँ सुरक्षा व्यवस्था को लेकर अभी क्या चल रहा है। सर, आपसे जानना चाहेंगे सुरक्षा व्यवस्था को लेकर और वोट परसेंटेज अगर मालूम हो तो आप।
देखिए, हमारे यहाँ इस पूरे कमिश्नरी में तीन जगह पर चुनाव हो रहे हैं, तीन जनपद में, Etah में, कासगंज में और हाथरस में। इन तीनों जनपदों का सुबह से हमारे द्वारा भ्रमण किया गया है। करीब आठ विधानसभा हम लोगों के द्वारा भ्रमण किया गया और सभी जगह अभी तक जो चुनाव हुए हैं पूरी तरह से सुचारू तरीके से, स्वतंत्र, निष्पक्ष और भारत निर्वाचन आयोग के जो गाइडलाइंस हैं उसके अनुसार हुए हैं। अलीगंज की जो हमारी विधानसभा और पटियाली है, ये थोड़ी टफ मानी जाती है पहले से ही, तो उसको लेकर के पुलिस पूरी तरह से संवेदनशील रही और हमारे डी एम और एस पी अलीगंज में ही कैंप किए हुए हैं। पटियाली में भी हमारे अधिकारी वहाँ पर कैंप किए हुए हैं ताकि जो भारत निर्वाचन आयोग का मानक है स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव का, उसको हम लोग करा सकें। ग्यारह बजे तक की जो पोलिंग थी उसमें ओवरऑल चौबीस प्रतिशत पोलिंग जो है हमारे इस पूरे रेंज के तीनों मंडल में हुई है और अभी तक कहीं भी किसी अप्रिय घटना की कोई सूचना नहीं मिली है। पुलिस सब जगह चाक चौबंद है और कहीं से किसी प्रकार की कोई।
सर, अगर बात की जाए वो ई वी एम मशीन खराब होने की कई जगह से सूचनाएं मिल रही हैं और कई कई जगह लोग नाराज भी दिखे हैं। अगर ई वी एम की बात की जाए तो क्या कारण रहा सर?
देखिए, ये तो टेक्निकल स्नैगिंग, कुछ एक ई वी एम मशीन्स में तकनीकी खामियां हो जाती हैं, उसको सुबह सुबह सभी को दूर करा दिया गया। ऐसी कोई खामियां नहीं हैं कि उसको दूर नहीं किया जा सके। ये एक तकनीकी खामियां हैं और उसको ऑलरेडी दूर किया गया और सभी जगह चुनाव ई वी एम की जहां पर गड़बड़ी भी थी उसको ठीक करके सुचारू ढंग से शुरू करा दिया गया।
सर, अगर Etah की बात की जाए, कासगंज की बात की जाए, कितनी जो कितनी जगह संवेदनशील है, असंवेदनशील है, कितनी वो है अगर उस देखा जाए?
देखिए, Etah और कासगंज में जो चुनाव आयोग के जो मानक हैं इलेक्ट्रिकल गुड्स के, और उसके फिक्स मानक हैं, उस मानक के हिसाब से।
बिल्कुल, देखिए शक्ति, प्रशासनिक अमले की तरफ से तमाम तैयारियां जो हैं वो मुस्तैद की गई थी ताकि शांतिपूर्ण तरीके से जो मतदान है उसे संपन्न कराया जाए। और जैसा कि आपने बताया कि आप Etah में मौजूद हैं, यहाँ पर शांतिपूर्ण मतदान की खबरें ही अभी तक सामने आ रही हैं।